हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे दोस्तों। आज अष्टमी है और अष्टमी की पूजा हर किसी के घर में होती है। हम लोगों के घर में अष्टमी का पर्व बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। नवरात्र के आठवें दिन अष्टमी पूजा होती है। तो घर में कहते हैं कुल देवता के नाम से भी पूजा की जाती है अष्टमी की। तो वहाँ पर पूड़ी, हलवा और बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, गुड़ धनिया भी बनाई जाती है। हमारे यहाँ इसी तरह से पूजा होती है। आज हम आपको पूरा प्रसाद दिखाएंगे कि हमने कैसे प्रसाद बनाया है, हमारे यहाँ कैसे प्रसाद बनाया जाता है। हमारे यहाँ के जो जेंट्स होते हैं वही लोग अष्टमी का जो भोग बनता है वही बनाते हैं और वही थोड़ा जो लेडीज़ होती हैं वो घर में तो उनकी हेल्प करवाने में रहती हैं, लेकिन पूरा बनाना जो होता है वो जेंट्स को ही पड़ता है। तो हमारे हस्बैंड ने पूरा बनाया है, पूड़ियाँ वूड़ियाँ बनाई हैं उन्होंने, हमने उनकी हेल्प की है। आप सभी लोग देखना, हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। तो चलिए दोस्तों, हम भोग बनाने जा रहे हैं अपने घर के जो हमारे कुल देवता हैं उनके लिए हम भोग बनाएंगे। दोनों पति पत्नी मिलकर तैयार कर रहे हैं। आप सभी लोग देखिए और आनंद लीजिए।
हम भोग बनाने जा रहे हैं दोस्तों। तो भोग बनाने के लिए हम गुड़ फोड़ के पानी में डुबो देंगे, क्योंकि हमें गुड़ से ही भोग बनाना है। गुड़ हमारा भीग जाएगा तब तक हम आगे का काम करेंगे। तो सबसे पहले हमने गुड़ को पानी में भिगो दिया है और अब ये हमने लिए हैं नए गेहूं दोस्तों। नए गेहूं से ही पूजा होती है। अष्टमी में जो पूजा होती है, घर वाली जो पूजा होती है, वो गेहूं जो नए गेहूं आते हैं उन्हीं से प्रसाद बनाया जाता है। तो ये नए गेहूं हैं, इनको हम साफ़ कर लेंगे। और ये हस्बैंड हमारे भून रहे हैं कढ़ाई में और इनको अच्छे से पका लेना है। इनको पकाया जाता है खूब अच्छे से और फिर इसमें गुड़ मिला दिया जाता है दोस्तों। अभी हम आपको वो भी दिखाएंगे कि गुड़ मिलाने के बाद किस तरह से ये प्रसाद बनता है। और हम आटा तैयार कर ले रहे हैं। जब तक उधर इनके गेहूं भुनेंगे तब तक हमारा आटा रेडी हो चुका है। और आटा से जो बनने वाली चीज़ें हैं वो हम ही बनाएंगे, क्योंकि वो नहीं बना पाएंगे, ना ही तो उनको आटा गूंथना आता है। तो इसलिए हम आटे से बनाने वाली जो भी चीज़ें हैं सारी हम बना देते हैं। तो ये हमने आटा तैयार कर लिया है और अब हम बनाएंगे आटे से ऐंठी गोईठी दोस्तों। इसको ऐंठी गोईठी कहते हैं, जिसको खूट भी कहा जाता है। बहुत लोग इसके बारे में जानते होंगे, खूट वगैरह। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो शायद नहीं भी जानते होंगे। तो इसको खूंट कहते हैं। तो ये ऐंठी गोईठी खूंट में ही बनाई जाती है। तो हम ऐंठी गोईठी बना रहे हैं। इस तरह से ऐंठी गोईठी बनाई जाती है। और गेहूं भी भून चुके हैं। गेहूं में गुड़ मिला दिया जाएगा। ये गुड़ धनिया जिसको कहते हैं, ये हमारी गुड़ धनिया बनकर तैयार हो जाएगी। तो देखिए गुड़ मिला दिया गया है, गुड़ धनिया हमारी बन गई है। प्रसाद बहुत ज़्यादा नहीं बना रहे हैं हम, सिर्फ भगवान को भोग लगाने के लिए ही थोड़ा प्रसाद हमको बनाना है।
और अब कढ़ाई गरम करेंगे, कढ़ाई में देसी घी डालेंगे दोस्तों। देसी घी में ही हम पूरा प्रसाद बनाएँगे क्योंकि भगवान का भोग बन रहा है, थोड़ा ही बनाना रहता है, बहुत ज़्यादा नहीं बनता है, तो इसलिए हम इसको देसी घी में ही बनाते हैं। हर साल ये पूजा होती है, साल में दो बार ये पूजा होती है। जब नवरात्रि सर्दियों वाली आती है तब भी ये पूजा होती है, उस टाइम गुड़ धनिया चावल की बनाई जाती है। और इस टाइम जब चैत वाले नवरात्र में ये पूजा होती है तो यहाँ पर नया गेहूँ लिया जाता है, नए गेहूँ से गुड़ धनिया बनाई जाती है। तो हमारी देखिए ऐठी गोठी पक चुकी हैं और अब हम पूड़ियाँ बेल दे रहे हैं और हस्बैंड हमारे पूड़ियाँ निकाल रहे हैं। दोनों लोग मिलकर ही प्रसाद को बना रहे हैं। आप लोग देख रहे होंगे कि हम एक एक पूड़ी बना रहे हैं। घी हमने बहुत ज़्यादा नहीं लिया है, यहाँ पर थोड़ा घी डाले हैं और इसी में हम अपना पूरा भोग बना लेंगे। ये पूजा आप लोगों के घर में भी होती होगी दोस्तों। अगर आपके घर में ये पूजा होती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपके घर में इस ये पूजा की जाती है तो आपको सब कुछ पता होगा कि हम कौन सी पूजा की तैयारी कर रहे हैं, किस पूजा का हम भोग तैयार कर रहे हैं, क्योंकि कुल देवता हर किसी के घर में होते हैं और यह कुल देवता की पूजा हर किसी के घर में होती है। ये अष्टमी के दिन की जाती है। तो एक एक करके हम सारी पूड़ियाँ बना लेंगे। हमारे ये खूँट बनकर तैयार हो रहे हैं दोस्तों। हमें सात खूँट बनाने हैं, तो हम दो चार एक्स्ट्रा पूड़ियाँ भी बना लेंगे। और हमें आटे का ही हलवा तैयार करना है, तो ये हलवा हस्बैंड बनाएंगे। हमने सिर्फ बेलने का काम किया है और पकाने का सारा काम हस्बैंड ने किया है, क्योंकि इस पूजा का जो भी भोग होता है ये घर में जो जेंट्स होते हैं उन्हीं के हाथों से बनाया जाता है। लेकिन जब ज़्यादा दिक्कत होती है, जब हस्बैंड लोग नहीं कर पाते हैं तो लेडीज़ों को भी हेल्प करवानी पड़ती है। तो हमने आटा गूँथ दिया है, पूड़ियाँ बेल दी हैं, पकाने का सारा काम यही करेंगे। तो ये मीठा हलवा बनाएंगे, आटे का ही हलवा बनाया जाता है दोस्तों। इस पूजा में आटे का ही हलवा चढ़ता है, चाहे सर्दियों वाली पूजा हो या चैत वाली पूजा हो, दोनों महीने में ये आटे का ही हलवा बनाया जाता है। बहुत जगह पर इस हलवे को लपसी भी कहते हैं। तो ये देखिए हमारा गुड़ वाला जो हमने गुड़ भिगोया था पूरी तरह से भीग गया है और अब हम इसे गुड़ से हलवा तैयार कर रहे हैं। तो देखिए ये हमारा जो गुड़ था हमने पूरा इन्होंने डाल दिया है फ्राई पैन में और इसको मिक्स कर लेंगे, पका लेंगे। तो ये हमारा बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट हलवा बनकर तैयार होगा। आटे का हलवा दोस्तों बहुत अच्छा लगता है खाने में। अगर अच्छे से बनता है, अच्छे से पकता है, अच्छे से आप पकाते हो इसको, देसी घी में पकाते हो तो ये आटा आटे का हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, बहुत अच्छा लगता है। रवे के हलवे से भी ज़्यादा ये आटे का हलवा बन, अच्छा बनता है।
दूसरी चीज़, ये प्रसाद है तो प्रसाद तो वैसे भी अच्छा ही बनता है, चाहे जब आप बनाइए, जब आप भगवान को भोग लगा देते हो तो वो प्रसाद बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाता है, दोगुना स्वाद उसमें आ जाता है। तो ये हमारा हलवा भी बनकर तैयार हो चुका है और ये हम कंडे की आग भी तैयार कर रहे हैं। और आप लोग देख सकते हैं कि हमारी पूड़ियाँ भी बन गई हैं, गुड़धनिया भी बन गई है और हलवा भी बनकर तैयार है। अब हम खूट तैयार कर लेंगे। तो ये जो हम खूट तैयार करेंगे, खूट में हम रखते हैं गुड़धनिया, हलवा, ऐठी गोठी, ये सारी चीज़ें हम इसी में रख देते हैं। तो ये हमारा एक खूट बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह के हमें सात खूट तैयार करने हैं और सात खूट हमको भगवान को भोग लगाने हैं। सात खूट लगाए जाते हैं। तो इस तरह से आप लोगों के घर में भी पूजा होती होगी और आप सब लोग इस पूजा के बारे में बहुत अच्छे से जानते होंगे। तो आज मैंने सोचा कि इस पूजा का वीडियो हम आपको भी दे देते हैं। पूजा का वीडियो तो हम नहीं बना पा रहे हैं, नहीं बना पाए हैं दोस्तों। हम सिर्फ आपको भोग बनाकर ही दिखा रहे हैं कि हम लोगों ने कैसे तैयारी की है, कैसे भोग बनाया है। हस्बैंड वाइफ दोनों लोगों ने मिलके बहुत अच्छे से भगवान के लिए भोग तैयार किया है। ये भोग हमने चार बजे के करीब बनाया है। ये वीडियो हमारा अष्टमी के दिन का है दोस्तों। तो आप लोगों ने देखा कि ये हमारे सात खूंट बनकर तैयार हो गए हैं और यही हम भोग लगाएंगे। हमारी आग भी बनकर तैयार हो गई है। ये कंडी है, गोबर की कंडी है, इसी से अगियार वगैरह जो होता है इसी से किया जाता है। तो हमारी तैयारी हो चुकी।